प्रेंड्स यदि आप BPSC की तैयारी कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि current affairs कितना महत्व रखता है प्रेंड्स की बात करें तो question paper में 32-35 question जो है direct current affairs से होते हैं तो आपको पता चली ही गया कि ये कितना महत्व रखता है आपको किसी BPSC की किसी भी paper को qualify करने में प्रेंड्स के ठीक है तो इसी सीरीज को ध्यान में रखते हुए हमने ये शुरू करी है या current affairs की दूसरी सीरीज है पहले सीरीज में हमने राष्टिय परिदिश्ची के वारे में नेशनल लेबल पर जो जी नेवी development हुए है पिछले 6 महीनों में उसके वारे में चर्चा कर रहा था और आपसे जो है हम थोड़ा सा इसका format बदल रहे हैं क्योंकि हम इसको टेस्ट सीरीज में करेंगे और उसके साथ साथ जब उसका solution पढ़ेंगे तो description के साथ साथ पढ़ेंगे ताकि आपको question जादा दिनों तक retain हो पाए आपके दिमाग में तो चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपसे request है यदि आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके बेल लगाई कर नबाद दीजिए ताकि कोई भी latest notification आप तक असानी से पहुंच सके CDPO का भी एक्जाम होने वाला है बहुत ही crucial exam है CDPO का जो नेचर है prelims का वो BPSC से हटके है क्योंकि CDPO में जो भी general studies होती है उसके परतेक section को छोता है तो आप कभी भी इसका holistic whole level पर तयारी करना किसी भी जैसे economic नहीं छोड़ सकते हो और इसके साथ साथ आपको science and technology नहीं छोड़ सकते हो इसके साथ environment technology नहीं छोड़ सकते हो जबकि BPSC में कभी-कभी इन section से प्रश्ण नहीं पूछा जाता है ठीक है यह आने वाले BSSE exam PR SI exam और पिहार government के जितने भी exams होने वाले हैं सब के लिए important है तो चलिए शुरू करते हैं आज का topic है economic current affair test number one यह लगबग 24 question है आप इसमें cut up की बात करें तो आप इसमें जो है 22 question सही करके द चाहरा है क्योंकि मैं आपको पता होगा कि 66 BPC prelims का जो cut up है 108 गया तो कितना competition बढ़ चुका है इसलिए मैंने cut up भी बढ़ा दिया जले शुरू करते हैं पहला प्रश्ण है कि निम्न में से कौन अमेरिका से carbon neutral oil प्राप्त करने वाली पहली company है जो option दिया हुआ है इसमें से क पहला carbon neutral oil प्राप्त करने वाली company है carbon neutral का मतलब जो oil है उसको जलाने से carbon उसर्जन नहीं होगा आपके option है Reliance Industry Limited, ONGC, HSBC और इसमें से कोई नहीं सही option जो हो है वह Reliance Industry Limited है ठीक है? Reliance जो है अमेरिका से carbon neutral oil प्राप्त करने वाली पहली company है और यह उपलबदी जो है इसे इसने target कर आया है कि इसको 2035 तक शुद्ध सुन carbon company बनना है तो यह जो import है carbon neutral oil का इसके लक्ष को प्राप्त करने में साहता प्रदान करेगा दूसरा question है कि हाली में Hong Kong even Shanghai Banking Corporation इसको in short बोल सकते हैं HSBC किस जगह पर अपनी International Banking Unit शाखा का उठगाटन किया है? options हैं आपके गुजरात International Finance Tech City, Guru Gram Tech City, New Delhi और Patna पताईए इसका सही option जो है वह A है गुजरात International Finance Tech City ठीक है? अगला question देखते हैं, अगला question है कि बिश्व की सबसे मुल्लेवान दो पहिया वहान कमपनी नीम्न में से कौन सा है? options हैं आपके Harley Davidson, Royal Enfield, Bajaj Auto, Hero India Limited तो सही option है Bajaj Auto ठीक है? यह बिश्व की सबसे मुल्लेवान दो पहिया वहान कमपनी है Bajaj Auto धान में रखना? अगला question है, 17 फरवरी 2021 को भारत ने किस देश के साथ मुक्त बैपार समझोता अर्थात Free Trade Agreement किया? options हैं, Israel, China, America, Mauritius free trade agreement का मतलब क्या होता है? import और export duty नहीं लगाई जाती है किसी भी goods के import और exports पे देशों के द्वारा जो free trade agreement में शामिल होते हैं उस पे duty नहीं लगाई जाती है, import और export duty ठीक है, अगला प्रशन है अगला प्रशन है, उद्योग एवं आंतरिक बेपार समवर्दन बीभाग के द्वारा जारी अध्यतन आंक्रो अर्था जो भी updated आंक्रा है उसके अनुसार कितने राज्यों ने अब तक Ease of Doing Business Reforms को पूरा किया है? ठीक है, Ease of Doing Business Reforms को पूरा करने वाला अभी तक जो राज्यों है, वो 15 स्टेट्स हैं जो अपने यहाँ Ease of Doing Business Reforms को लागू कर चुके हैं ठीक है? अगला प्रशन है कि निम्न में से कौन सा देश भारत में FDI अंतर प्रवा के मामले में दूसरे अस्थान पे है ठीक है, यह बहुत ही, मतलब अच्छा प्रशन है थोड़ा सा गुमा के पूछा गया है कहा रहा है कि निम्न में से कौन सा देश भारत में FDI अंतर प्रवा के मामले में दूसरे अस्थान पे है तो अमेरिका ठीक है अमेरिका जो है FDI अंतरप्रवा के मामले में दूसरे अस्तान पे है पहले दूसरे अस्तान पे मौरिशस था ठीक है पहले दूसरे अस्तान पे मौरिशस था इसको हटा के अमेरिका दूसरे अस्तान पे चला गया है ठीक है पहले अस्तान पे है दूसरे अस्थान पे अमेरिका, तिसरे अस्थान पे मौरिशस, और मापकी जी का तिसरे अस्थान पे जो है, एक द्वीब समू है, केमेन द्वीब समू, ठीक है, केमेन द्वीब समू, यह है तिसरे अस्थान पे, पहले अस्थान पे सिंगापूर, दूसरे अस्थान पे अम अगला प्रश्ण है कि 2020-21 की पहली शमाही में देश में सरवाधिक FDI की सेक्टर में रहा, ठीक है, ओप्सन से हैं आपके शेवा शेत्र, कंप्यूटर सब्ट्वेर एवं हाडवेर शेत्र, प्रात्मिक शेत्र और इसमें से कोई नहीं, सही ओप्सन जो हैं, कंप्यूटर सब् एक FDI प्रात करने वाला राज्य है, पहले अस्थान पे गुजरात है, दूसरे अस्थान पे करनाटक है, और तिसरे अस्थान पे महारास्ट है, ठीक है, बाल समझ में आगई यह आपको, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रशन है कि ऑक्टन मान किसकी गुणवत्ता का सूचक है, ठीक है, यह current affairs से static portion लिया गया है, और पूछा है क्टन मान किसकी गुणवत्ता का सूचक है, औप्सन है, diesel, petrol, kerosine, और नारियल तेल, तो अक्टन मान जो है, पेट्रोल के गुणवत्ता का सूचक है, जितना अक्टन मान high होगा, उतना ही, जो है, पेट्रोल को अच्छा माना जाएगा ये premium grade petrol जो है octane 100 है octane 100 ठीक है इसको xp100 brand name से जो है 1 December 2020 को देश में इसकी उपियों की शुरुवात करी गई 1 December 2020 से इस नाम से xp100 के नाम से इसे octane 100 भी बोल सकते हैं ठीक है इसी brand के नाम से हमारे यहां जो है 1 December 2020 से इसकी शुरुवात करी गई उपियों की शुरुवात करी गई निम्न मेंसे किस देश के द्वारा भारत को मुद्रा हेर फेर निगरानी सूची में शामिल किया गया है निम्न मेंसे किस देश के द्वारा भारत को मुद्रा हेर फेर निगरानी सुची में शामिल किया गया है ऑप्षन सें आपके अमेरिका, जपान, चाइना और इंगलेंड साइ ऑप्षन होगा अमेरिका मुद्रा हेर फेर का यहां से मतलब हुआ कि भारत के साथ साथ अमेरिका ने तैवान और स्वीजर लैंड को भी इसमें शामिल किया है ये जो है डॉलर के मुकाबले जो है अपनी मुद्राओं के मुकाबले उसका अमुल्यन कर सकते हैं अगला प्रश्ण है कि विश्व परसिद इलक्रिक वाहन कमपनी टेसला ने कहां पर अपना पहला भारतिय इकाई अस्थापित किया है तो आपका सही ऑफ्षन है बेंगलोरू ठीक है बेंगलोरू में विश्व परसिद आपको पता बंगलोरू में शुरू किया है इसके नाम से टेसला इंडिया मोटर्स एन एनरजी प्राइबेट लिमिटेट के नाम से अगला प्रश्ण है बंगला देश ने अपना पहला प्रिफरेंशिल ट्रेड एगरिमेंट पी टी ए ठीक है अर्थात तरजी ही बेपार समझाओता कि इस देश के साथ किया है आपके भारत, चाइना, नेपाल और भुटान सही अप्रशन होगा अगला प्रश्ण है कि डिजिटल इवोलूशन एसकोर कार्ट 2020 में शिर्ष अस्थान पे कौन सा देश है तो आपका सही अप्रशन जो है वो चीन होगा जबकि भारत को ब्रेक प्रेक आउट इकनामी में जो है चोथा अस्थान मिला है डिजिटल इवोलुशन एसकोर कार्ट में ब्रेक आउट इकनामी का मतलब होता है ऐसी इकनामी जिसमें ब्लक्सित देश होने की शमता हो ठीक है आगे देखते है हाली में कौन सा small finance bank जो है के रूप में license पाने वाला पहला शहरी सहकारी bank है हाली में कौन सा small finance bank के रूप में license पाने वाला पहला शहरी सहकारी bank है तो इसका सही option होगा शिवालिक mercantile ठीक है ध्यान में रखिएगा सारे questions बहुत important है यदि देखे आपको PDF चाहिए किसी भी जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ उसका PDF चाहिए तो नीचे दिये गए description box में जो टेलिग्राम का link है उसको आप join कर सकते हो क्योंकि वहाँ पे जो है PDF के साथ साथ PDF notes के साथ साथ randomly quizzes चलते रहते हैं जिसको आप solve करके जनकारी प्राप्त कर सकते हो अगला प्रशन है कि भारत का पहला social impact bond जो है स्रीजित करने वाला निकाय कौन सा है options हैं आपके दक्षणी दिल्ली नगर निगम, पटना नगर निगम, पिंपरी चिंचवाड नगर निगम, दरवंगा नगर निगम तो इसका सही option जो है वहाँ पिंपरी चिंचवाड नगर निगम है यह भारत का पहला social impact bonds जिजित करने वाला पहला निकाय है देखिए मूल रूप से सारफजनिक शेत्र प्राधी करण के साथ यह एक अनुबंध है एक तरीके से और जहां पर यह बहतर समाजिक परणामों के लिए भुगतान करता है social impact bond जिएक है 2020 में किन देशों के GDP में धनात्मत ब्रिदी प्राप्ट की गई है options हैं आपके टर्की, मिस, पंगलादेश तीनों तो तीनों में जो है जो भी small countries हैं इन तीनों में जो है 2020 में बावजूड COVID positive increment देखा गया इनके GDP में टर्की में जहां 0.5% की ब्रिदी दिखी गई positive increment वहीं मिस्र में 3.6% की वहीं बांगलादेश में तीन अलगबग 2% की ठीक है जबकि यदि बड़े देशों की बात करी जाए तो चाइना ही एक मात्र ऐसा देश था जिसके GDP में 2020 में बावजूद COVID के 2% की ब्रिदी तर्च करी गई ठीक है NSO जो है National Statistical Office के नविंतम संसोधित आकलन में प्रचलित मुल्ल पर प्रती बेक्ति आये 2019-2020 में कितना आकलित किया गया है तो इसका सही एंसर होगा 1,34,186 रुपिय अगला प्रशन है कि World Economic Outlook Report किसके द्वारा जारी किया जाता है World Economic Outlook Report जो है वहाँ IMF के द्वारा जारी किया जाता है International Monetary Fund के द्वारा जारी किया जाता है ठीक है इसने बताया है कि 2021-22 में जो है भारत के GDP में लगबग 11,5% की ब्रिदी का अनुमान है अंक टाड की विपूर्ड के अनुसार 2020 में भारत में FDI अंतरपरवा में कितना प्रिदी होई तो सही option होगा 13 प्रिदी बाजूत कोविड जहां विशु के अन्य देशों में FDI अंतरपरवा में कमी देखी गई वहीं भारत में इसमें 13% का उच्छाल देखा गया लगबग 57,5 रूपिय के बराबर हुआ या 13% उच्छाल चीक है आगे देखते हैं वाश्विक भुकमरी सुचकांग 2020 के अनुसार भारत की इस्तिती किसमें है options है आपके भुक की इस्तिती इसमें यहां पे भारत में जो है कापी गंबीर बनी हुई है दूसरा आफसान है भुकमरी की इस्तिती मद्यमस्तर पे है भुकमरी लगबग खत्म होने के कगार पे है और चौता आफसान है इसमें से कोई नहीं तो देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा जो भी भुकमरी सुचकांग है 2020 का इसके अनुसार जो है भारत में भुक की इस्तिती काफी गंबीर बनी हुई है यदि भारत के पडोसी देशों की बात करी जाए तो ये पडोसी देश इसके पागिस्तान, नेपाल, बुचान और बंगला देश से भी यह पीछे है ठीक है वैस्ट्विक भुकमरी सुचकांग 107 देशों में इसका अस्थान जो है 94 हुआ है अगला प्रशन है कि भारत का वहार राज्य जो फल और सब्जियों का निश्चित अधार पर मुल्य निर्धारित करने वाला पहला राज्य बना है इसका सही ओप्शन है केरल चीक है आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन है इसमें से किस बैंक ने बितिये समावेशन के लिए ग्राम संपर्क अभियान शुरू किया है बहुत इंपर्टेंट कोश्चन है अकसर पूछे जाते हैं एक्जाम में तो इसका सही ओप्सन होगा PNB पंजाब नेशनल बैंक चीक है अगला प्रशन है इसमें से किस बैंक ने बितिये समावेशन के लिए ग्राम संपर्क आप किजेगा वहीं का प्रशन है कि एनेचो 920 किसकी प्रजाती है प्याज चनाल लीची और माखाना आपके सही ओप्सन जो है वो प्याज होगा ठीक है एनेचो 920 जो है या प् किसम है राष्टी बगवानी अनुसंधान यों विकास परिशद नेशनल और होटी कल्चर रिसर्च और डेवलाप्मेंट फांडेशन के करनाल इसते के अंदर में प्याज की नई किश्न में बिसीत करी गई है जो किवा 75 दिनों में तयार हो जाएगी तो यह थे आपके कु बढूर लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें तक इसका लाव और लोगों को भी मिल सके फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए साइनिंग आप टेक कियर घर में रहिए सुरक्षित रहिए